नमस्कार, chhattisgarh का नंबर वन बुलेटिन देख रहे हैं आप, सुपरफास्ट chhattisgarh, और खबरों का रुख करेंगे। News18 के मंच पर cm vishnu deo sai ने Congress पर बड़ा हमला बोला। उन्होंने कहा कि Congress जनादेश को संभाल नहीं पाई, पांच साल में कोई वादा पूरा नहीं किया और करप्शन में chhattisgarh को धकेल दिया, जिसका नतीजा है कि उनके कई नेता जेल में हैं, कई अधिकारी सलाखों के पीछे हैं।
chhattisgarh का सर्वांगीण विकास की थी, उसके बाद भी हम लोग पंद्रह सीट में आ गए थे, लेकिन Congress जनादेश को संभाल नहीं पाई। जो विश्वास chhattisgarh की जनता ने किया था उस विश्वास को कायम रख नहीं पाई। लगातार जनता को धोखा देने का काम Congress पार्टी की सरकार ने किया। छत्तीस वादे थे, छत्तीस वादे में एक भी वादा उनका पांच साल में पूरा नहीं हुआ। और मैं अनेकों बार उनको चैलेंज किया प्रदेश अध्यक्ष के नाते कि भूपेश बघेल जी बताएं, अगर छत्तीस में एक भी वादा अगर शत प्रतिशत पूरा किए हों तो हम राजनीति छोड़ देंगे, राजनीति से संन्यास ले लेंगे। लेकिन उनकी कभी हिम्मत नहीं हुई, काहे कि उन्होंने छत्तीस में से एक भी वादा पांच साल में पूरा नहीं किया था और इसका खामियाजा उनको अगले दो हज़ार तेईस के विधानसभा के चुनाव में भुगतना पड़ा। विश्वास तो खोए ही खोए, लेकिन पूरे chhattisgarh को करप्शन में धकेल दिया। आज यहाँ क्या-क्या घोटाले नहीं हुए। शराब घोटाला हुआ, कोयला घोटाला हुआ, रेत घोटाला हुआ, आपका जंगल घोटाला हुआ। आज कितने इनके लोग घोटालों में उनके ऊपर एफआईआर हुआ है और लंबे समय से जेल की सलाखों के अंदर में इनके लोग, इनके नेता, इनके उस समय के अधिकारी जो इनको सहयोग की, आज डेढ़ डेढ़ साल, एक एक साल से जेल के अंदर में है।
और News18 के महामंच पर cm vishnu deo sai ने नक्सलवाद को लेकर बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि नक्सलियों को उनकी भाषा में जवाब दिया जाएगा। नक्सली मुख्य धारा में जुड़ना चाहते हैं तो उनके साथ न्याय होगा। सात महीने में तेईस सुरक्षा कैंप खोले हैं, एक हजार से ज्यादा नक्सलियों ने सरेंडर भी किया है और सात महीने में एक सौ पचास से ज्यादा नक्सलवादी मारे भी गए हैं। इतना ही नहीं, नक्सलवाद के साथ मजबूती से लड़ रहे हैं। नक्सल chhattisgarh की बड़ी समस्या है।
नक्सलवाद एक यहाँ की बड़ी समस्या है हमारे प्रदेश की, लेकिन आपको हम बताना चाहेंगे कि जब हम लोगों की पंद्रह साल सरकार थी तब भी नक्सलवाद के साथ तत्कालीन सरकार मजबूती के साथ लड़ाई लड़ी और जब अभी हम सात महीने से यहाँ पर सरकार में हैं तो हम लोगों की लड़ाई और मजबूत हुई है। और प्रारंभिक दौर में ही हमारे देश के यशस्वी गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी यहाँ पर आए थे, बैठक लिए थे और उन्हें एक टारगेट दिया था कि तीन साल में यहाँ से नक्सलवाद को समाप्त करना है और उस अनुरूप हम लोग काम भी शुरू कर दिए हैं। डबल इंजन की सरकार का भी हम लोग को लाभ मिल रहा है और मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये सात महीने में ही डेढ़ सौ के करीब नक्सली मारे गए हैं। हम लोग सिर्फ आ, दोनों रास्ता नक्सलियों के सामने में रखे हैं। अगर आप गोलीबारी की बात करोगे तो सरकार गोलीबारी से उसका जवाब देगी, उसके लिए सरकार सक्षम है। लेकिन आप अगर मुख्य विकास की मुख्यधारा से जुड़ना चाहोगे, आत्मसमर्पण करोगे, तभी आपके साथ न्याय होगा। और आज डेढ़ सौ नक्सली मारे गए हैं और हजार से ज्यादा नक्सली गिरफ्तार और आत्मसमर्पण भी किए हैं।
उधर News18 के मंच पर डिप्टी सीएम अरुण साव ने प्रदेश में कानून व्यवस्था के सवाल पर कहा कि आज प्रदेश में कानून का राज है, पुलिस सजगता से कार्रवाई कर रही है। उनकी माने तो प्रदेश सरकार chhattisgarh में किसी माफिया को पनपने नहीं देगी। हमें फन कुचलना आता है।
chhattisgarh में कानून व्यवस्था की क्या स्थिति थी, कितने बड़े-बड़े स्कैम हुए। ईडी ने अपने चार्जशीट में लिखा, ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल सिंडिकेट बनाकर chhattisgarh को लूटने का काम, और जिस प्रकार से बेखौफ होकर अपराध हो रहा था, आज chhattisgarh में कानून का राज है और कोई हिम्मत कर रहा होगा तो उस पर कार्यवाहियां कैसे हो रही है, कितनी सजगता से हमारी पुलिस काम कर रही है, ये आपने देखा है। तो हम chhattisgarh में किसी माफिया को पनपने नहीं देंगे। पनपने से पहले फन कुचलना हमें आता है और chhattisgarh के शांति व्यवस्था पर किसी को भी खलल डालने का इजाजत नहीं होगी।
और अब खबर बीजापुर से, जहां पांच नक्सलियों ने सरेंडर कर दिया। एक लाख के इनामी सहित कुल पांच नक्सलियों का सरेंडर। नक्सली शहीदी सप्ताह के दौरान यह बड़ी सफलता है सुरक्षा बलों के लिए। हत्या, लूट, मारपीट सहित कई वारदातों में ये सभी नक्सल, नक्सली शामिल थे। इस साल 142 नक्सली अभी तक आत्मसमर्पण कर चुके हैं। तो कुल मिलाकर यह बड़ी सफलता है सुरक्षा बलों के लिए, एंटी नक्सल ऑपरेशंस के लिए जो कैंप अलग-अलग जगह खोले गए हैं नक्सल समस्या पर काबू पाने के लिए। एक बार फिर पांच नक्सलियों ने सरेंडर किया है। इनमें एक लाख का इनामी नक्सली भी शामिल है।
जिला बीजापुर में चलाए जा रहे नक्सल उन्मूलन अभियान के तहत बस्तर फाइटर डीआरजी एवं छासाबल बेचापाल के जवानों के संयुक्त प्रयासों से भैरमगढ़ एरिया कमेटी के पांच माओवादी सदस्यों ने नक्सलियों की भेदभावपूर्ण नीति और प्रताड़ना से तंग आकर साथ ही chhattisgarh शासन की पुनर्वास नीति से प्रभावित होकर आज पुलिस के समक्ष समर्पण किया है, जिसमें एक डीएके में सदस्य एक लाख के इनामी भी शामिल हैं।
और सुकमा की बात करेंगे, जहां नक्सलियों के स्मारक को सुरक्षा बलों के जवानों ने ध्वस्त कर दिया। बता दें कि तिम्मापुरम गांव के पास नक्सलियों ने स्मारक बनाया हुआ था और इसी जगह पर आईईडी ब्लास्ट में दो जवान शहीद हो गए और इस स्मारक को जवानों ने ध्वस्त कर दिया। ये देख सकते हैं आप, इसी तरह के स्मारक अलग-अलग जगहों पर नक्सली बनाते हैं अपने मौजूदगी के तौर पर, लेकिन सुकमा में इस स्मारक को पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया गया। और खबर आज।